प्रजवासी मानमंदर बासनी मॉरलिका शर्मा जी अपसे कुछ दिन पहले यूजर्शी में थी। अपने स्टूडियो में हमने उन्हें अमंत्रटकर भागवत न पहलूँ पर चर्चा की। मोरलिका शर्मा जी टीवेश हमें आपका बहुत-बहुत सभागत दन्यवाद बड़ी प्रसनता हो रही है आपसे और काफी मैं कहुंगा कि प्रभावित हूं यह जानकर कि आपके पिछले काफी समय से जो है भागवत कथा का अध्यन कर रहे हैं हमें यह बदाए कि किस उम्र म थी तो मैंने यह कथा कहना आर्म किया अपने गुरु माराज की प्रेड़ना से और उन्हीं के सानेदे में मुझे यह सब करना और यह सब मुझे सीखने को मिला क्या लगता है कि बच्चे और युवा वर्ग भागवत की और उनका ध्यान केंद्रित करने के लिए क्या करना चाहिए कि यह सोच रही काफी समय से तो उसके लिए मुझे बात समझ में आयी कि हम लोग नहीं यहानी के बाद देखा कि यहाँ जो भक्त परिवार जाते हैं और आखके जो बहुत कई संस्कार हैं यारथ की और एक अग्रसर करते आ हैं वो प्राण बच्चों के अंदर युगा प्लीडी के अंदर ज्यादा देखने को मिलते हैं तो मैं यह कहना जाओंगे कि चुकि भारतिय संस्कृति ही नहीं, संपुन विश्विकी संस्कृति का जो मुख्य आदार है, वो है धर्म, वो है भक्ति, कृष्ण भक्ति, तो मैं यह कहना जाओंगे कि सभी विद्यालव में, किसी अंश में, अगर आप 6 गंटे बाकी पढ़ स्वय मान मंदिर सेवा संस्ता से जुड़ी होई है, ब्रिजवासी है, वहाँ पर बच्चों को भागवद, गीता, रमायन इस तरह के पौराने गरंतों का अध्यान किया जाता है, उन्हें सिखाया जाता है, उनका ध्यान इस और उजागर किया जाता है, संस्ता की इसके पुझ गुरदेव हैं, पुझ गुरदेव हैं, पुझ श्री रमेश बागाजी महराज, तो हमारी संस्कृति किस तरह से जीवन से जुड़ी हुई है, और किस तरह से धीरे-धीरे लुट्ट हो रही है, उसके और उनका ध्यान गया, और उस फेली उन्होंने काफी सेवा, उन्होंने आरम रखी, अब जैसे देखें, वो अपना एकलोते बेटे हैं, अपनी मा की, सब को छोड़ चाड़ के आया, और उनके जो पिता थे, वो भी अंग्रेजों के शासनकाल में, और पुलिस महार निरिक्षक थे, अजिक्षक थे बहां के, तो कोई सुक्सविधा की सब को छोड़ के आये, उसके बाद उन्होंने ब्रज में रहे, अभी 60 वर्ष उनको हो गए, 62 वर्ष तो ब्रज में रहे हैं, उसके बाद उन्होंने लगातर ब्रज का विनाश देखा है, और ब्रज का विनाश देखें, चाहिए वो प्रत्वी है, जल है, तेज है, वायू तो देखा जाए तो 500 तत्व जो हैं की बड़ी अहम भूमिका है हम सब के जीवन के उसाथ तो उसके लिए बाबा ने काफी संगर्श किया और लगातर जब से आएं को संगर्श कर रहे हैं कि किसी तरह से ये संस्कृती बचे जलकी आपने बात करें थी तो मुझे मालूम है कि मान मंदिर सेवा संस्तान काफी खबरों में रही थी यमुना स्वच्चता को लेकर के और आप लोगो ने एक आंदोलन भी चलाया था जिसदर भजन किरतन के साथ आप लोग बढ़े थे आगे इस आंदोलन में किस कदर आपक हम यह कहेंगे कि अगर जल नहीं तो जीवन नहीं सब लोग कहते हैं तो यमना जी में समय हो क्या राय कि पिछले कई वर्षों से जो यमनोत्री का जल है वो हर्याना प्रांट में एक हत्नी कुन बैराज है उसमें उसको बंद कर दिया गया है और उसके बाद डेर सो तो वो केवल दिली के लोगों का करोड़ों लोगों का केवल वो मलमूत रहे कारकानों का गंदा वेस्ट पानी है वो सब है वो जबकि यमना नदी जब हम लोग यहां देखते हैं कि यहां की नदियों को इतना प्राधान ने दिया जाता है इतना महत्व दिया जाता है फिर हमारे यहां के नदियों का संब्ध तो पौरानों से हैं हमारे पौरानिक समय से उसको अधिक मैट पर मिलना चाहिए लेकिन मैट पर मिलने के वज़ा इतना मिनाश हम लोग देख रहे हैं फिर उसी जल से चुकी लोगों की श्रद्धा है तो उसको आचमन करते हैं नहाते हैं इन इठाकणों को ना आथें को घरों में पानी ले जाते हैं तो हम लोग देखते हैं के अब अगयक्ति से लिठोडAut हो 받 हुं तहुत तो एक बार हम लोगों ने इलाबाद से और दिन्नी जिंतरमंतर तक पैदल यात्र की तिर साइकल यात्रा शुरू हुई कई बार यात्राइं शुरू हुई और अभी 15 मार्च को लास्ट जो पंद्रे मार्च गई है इसको हम लोगोंने यात्रा शुरू की बहुत संप्रदाइक है ऐसा करने से लोगों ने विशत को बहुत कम एरिया उसका कर दिया बहुत संकुचित कर दिया तो इस पुस्तक में यह अगर हम इसको एतिहासिक पुस्तक कहें तो यह कोई अतिश्योक्ति नहीं होगी क्योंकि हमने भी एक महापुरुष के ही मार्ग दर्शन में इसका लेखनकार्य संपन किया है और वो एक ऐसे महापुरुष हैं जिनोंने ब् स किसिते हैं थाकुर्क क्या हमें श्कीली पूली सद्थन मैं जांश हैं उसे करके और बिकस का सम भनिया में प्रिड्क हैस के संबंढ ठृल से झालाओ Mooji